दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्यूंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडिया और नहीं जैनकारी के वाल आपके लिए नमस्का फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक ऐसा बिजनिस आइडिया लेके आई हूं जो कि आपका पूरे बारा महीने चलता रहेगा और वो भी बहुत अच्छे से चलेगा और सबसे इंपोर्टन चीज यह कभी बन नहीं होगा और मार्जिन इंक्रीज होता रहेगा तो फ तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या करना होता है इस बिजनिस में दोस्तो इस बिजनिस में आपको सबसे पहले एक जगेह का परबन करना होता है जहां से आप इस काम को शुरू कर सकते हैं इसके बाद आपको नोटबुक बनाने के लिए मशीन खरीदनी होती है और मुनाफ़ा कमाते हो अब आपको बताते हैं कि इस काम में आपको कैसी और कितनी जगए चाहिए होगी दोस्तों आपको इस काम के लिए कम से कम 40 गस जगए की दुरत होगी जहाँ से आप माल को त्यार कर तकते हो और जगए किसी भी इस्तान पर हो सकती है इस काम में अच्छी लोकेशन की आपको दुरत नहीं होगी क्योंकि आप माल सिर्फ तियार कर रहे हो उसे आपको बेचना नहीं है उर्स्तान से तो इस्तान कोई भी हो सकता है अब आपको बताते हैं कि मशीन कितनी लगेंगी और मशीन कितने रुपे में आपको मिल जाएंगी करो अब आपको में आपको बताती है झाल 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 दोस्तों अगर आप मशीन खरीदना चाहते हैं तो मशीन के डिलर का नमबर और एडरेस हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है इनके नमबर पर आप फोन करके मशीन खरीद सकते हैं या कोई जिग जानकरी अगर आपको चाहिए हो मशीन के बारे में तो भी आप यहां पर ले सकते हैं अब आपको बताते हैं कि कच्छे माल क्या लगेगा, कहां से मिलेगा और कितने रुपे परसी किलो के हिसाब से मिलेगा दोस्तो कच्छे माल में आपको पेपर और नोड़ बुक का कवर खरीदना होगा इसके अलावा आपको कुछ नहीं चाहिए दोस्तो नोटबुक का पेपर लाइनिंग वाला पूरी तरह से तियार मिल जाता है और नोटबुक कवर भी आपको तियार मिल जाते हैं आप अगर चाहें तो नोटबुक कवर पर और्डर पर अपनी नोटबुक का नाम लिखवा सकते हैं जिससे आप अपने नाम की नोटबुक मार्किट में सेल कर सकते हैं। इससे आगे चलकर आपका अपना नोटबुक ब्रैंड भी बन सकता है। दोस्तो ये कच्चा माल आपको किसी भी बड़े शहर की होलसेल मार्किट में मिल जाएगा। और दोस्तो ये कच्चा माल 50 रुपे से लेकर 60 रुपे पर जिकलो तक आपको मिल जाएगा। जागे है मशीन और कच्चे माल की विवस्ता करने के बाद आपको मैन पावर चाहिए होगी। जिसके लिए आप दो कारीगार रख सकते हैं माल तयार करने के लिए। दोस्तो अब बात करते हैं प्रॉफिट की। इस काम में 100 पेज की एक नोटबुक तयार करने में आपका जो खर्च आएगा वो 9 रुपे से 10 रुपे होगा। और आप इसको अगर होल सेल मार्किट में बेचेंगे तो आपको एक नोटबुक पर 4 रुपे से 5 रुपे मिल जाएंगे। अगर रीटेल मार्किट में आप अपना माल ले जाकर बेचते हैं तो एक ही नोटबुक पर आपको 7 रुपे से 8 रुपे मिल जाएंगे। तो दोस्तो इस काम में मुनाफ़ा भी अच्छा है एक बार आप अकर इस काम को शुरू कर लेते हैं तो आपको बस होल सेल और रिटेल मार्किट में अपने सम्मन्द अच्छे करने होंगे जिससे आप जादा से जादा माल बेच सकें इतना ही था आज की वीडियो में इन वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकान को दबाएं जिससे आपको हमारी सबी वीडियो की जानकारी मिलती रहें बाए दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं झाल झाल